जिला चिकित्सालय में पेट्स doctor नीता सिंह ने 12 साल के मासूम बच्चे की जान बचाई है। सोते हुए उसको हाथ में जहरीले सांप ने काट लिया था। हम आपको बता दें, शिवपुरी जिले के मजेरा गांव में कुछ दिन पहले परिवार के साथ सो रहे अल्तमस बेग पुत्र आरिफ बेग उम्र 12 साल को जहरीले सांप ने काट लिया था, जिसके बाद परिजन सूझबूझ दिखाते हुए उसको तुरंत ही जिला अस्पताल शिवपुरी लेकर पहुंचे, जहां doctor नीता सिंह ने किशोर को उपचार के लिए भर्ती किया और उसको 2 दिनों तक वेंटिलेटर पर रखा, उसका सही तरीके से उपचार किया, जिसके 5 दिन बाद किशोर पूरी तरह से स्वस्थ हो गया।
दीदी क्या नाम है आपका पूरा?
मेरा नाम doctor नीता सिंह है और मैं अभी जिला चिकित्सालय शिवपुरी में PICU में as a child specialist posted हूँ।
अभी दीदी एक अल्तमस नाम का एक लड़के का एक मामला आया था, उसको सांप ने काट लिया था।
जी।
उनके परिजनों ने ही आपका बताया मुझे, हाँ, कि doctor नीता सिंह है, आपने उसकी एक जान बचाई है।
अच्छा।
क्या कुछ पूरा मामला था ये?
हाँ, अल्तमस करके जो बच्चा था उसको एक जहरीले सांप ने काटा हुआ था, तो जिसकी वजह से वो हमारे पास भर्ती हुआ। जब बच्चा भर्ती हुआ था तो काफ़ी गंभीर अवस्था में था, क्योंकि जो सांप था वो जहरीला था और एक उसकी वैरायटी होती करैत।
जी जी
करैत सांप के डसने की वजह से उस बच्चे की हालत गंभीर हुई और इसका जो असर होता है वो 1 घंटे से लेकर 36 घंटे में कभी भी आ सकता है।
जी।
तो शुरुआती लक्षण जिस तरीके के उसके थे कि उसकी आंखें पूरी नहीं खुलना, जहर के असर के साथ साथ उसमें ये होता है कि दिमाग पर असर करता है, एक न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है ये, जिसकी वजह से जो मरीज, हाँ, वेंटिलेटर पे रखा था, क्योंकि जो जहर होता है ये दिमाग पे असर करता है, जिसकी वजह से मरीज़ को पहले सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, आंखें खोलने में दिक्कत होती है, फिर सांस लेने में दिक्कत होती है और धीरे धीरे उसकी सांस रुक जाती है, जिसकी वजह से हमें बच्चे को वेंटिलेटर पे डालना पड़ा।
उसको वेंटिलेटर पे रखा था जी।
तो वेंटिलेटर पर डालने के बाद हमने उस बच्चे का इलाज किया, जिसमें हमारे साथी डॉक्टरों का और स्टाफ का, PICU staff का बहुत सहयोग रहा, जिसकी वजह से हम बच्चे की जान बचा पाए।
जी जी। तो उसमें दीदी वेंटिलेटर कितने दिन वेंटिलेटर पे दिया वो?
वेंटिलेटर पर बच्चा 2 दिन तक था।
अच्छा, डिस्चार्ज कर दिया उसको?
जी हाँ, उसको कल डिस्चार्ज कर दिया है।
कितने कितने दिन में, कितने दिन रुका वहाँ?
वो वेंटिलेटर पर 2 दिन था और वैसे 3-4 कुल मिलाकर के 4-5 से 6 दिन के आसपास बच्चा था हमारे पास में।
अच्छा, सिविल सर्जन जी के संज्ञान में हुआ मामला ये?
जी जी बिल्कुल, क्योंकि सिविल सर्जन जी का इस मामले में मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी, जिन्होंने अस्पताल में हमारे कभी दवाइयों की उपलब्धता हमेशा बनाए रखी। एंटी स्नेक वेनम जो कि सही वक्त पर ना मिले तो मरीज़ की जान जा सकती है, उसकी कमी नहीं हुई। हमको PICU में वो हमेशा अवेलेबल रहता है। और भी दवाइयाँ हैं जो कि अवेलेबल रहती हैं, जिसकी वजह से हम बच्चे की जान बचा पाए। बहुत सारी जीवन रक्षक दवाइयाँ थीं जिनके इस्तेमाल करने के बाद वो बच्चा वेंटिलेटर से बाहर आया।
मरीजों का दीदी उनका कहना भी अटेंडरों का जो था कि मिठाई वगैरह भी बांट के गए वो वहाँ पर, और आपको सबसे ज़्यादा धन्यवाद दिया उन्होंने।
ये तो देखिए, मरीज़ की जान बच गई थी हमारे सभी प्रयासों से और सभी डॉक्टर्स और स्टाफ के प्रयासों से, जिसकी वजह से मरीज़ के जो अटेंडर थे वो बहुत खुश थे, क्योंकि एक जो उसको सांप एकदम बहुत ही अनयूजुअल तरीके से उसको सांप ने काटा था। वो सो रहा था बिस्तर पे और भी 4-5 लोग सो रहे थे, उनका कहना था, जिसकी वजह से लाइट चली गई और अंधेरे में रात में सांप आया, उन्होंने खिड़की खोल दी।
नाइट की बोल रहा है वो भी दीदी की रात का मामला।
हाँ, नाइट में सांप आया था तो उसने उसको उंगली में काट लिया। तो उसकी हालत देख रहे थे उसके जो मरीज़ थे, तो उनको भी ये लग रहा था कि बच्चा बहुत गंभीर है और इसका बचना शायद मुश्किल है, नहीं बच पाएगा। शायद उन्होंने भी कहीं उम्मीद छोड़ दी थी, लेकिन मरीजों के परिजनों का पूरा सहयोग रहा और मरीज़ ने भी अच्छा रिस्पॉन्स किया और समय पर जो उसको दवाइयाँ दी गई, उसको एंटी स्नेक वेनम दिए गए, उसकी वजह से वो बच्चा वेंटिलेटर से बाहर आया और अभी वो डिस्चार्ज हो चुका है।
अच्छा दीदी, जिला चिकित्सालय से पहले भी आप और इससे पहले कहाँ पोस्टिंग रही आपकी?
हाँ, इसके पहले मैं ये अपना जो मेडिकल कॉलेज है, श्रीमंत राजमाता राजे सिंधिया मेडिकल कॉलेज है, यहाँ पर मैंने एसआरशिप एक साल के लगभग मैंने एसआरशिप किया है।
जी जी।
उसके पहले मैंने अपने पीजी के ड्यूरेशन में भी मैंने इस तरीके से जो स्नेक बाइट के बच्चे होते हैं वहाँ पर भी मैनेज किया, जिसमें एक बच्चा और वेंटिलेटर पर था, तो वो भी सफलतापूर्वक 4 साल की बच्ची थी जो कि वेंटिलेटर सफलतापूर्वक बाहर आई थी।
अच्छा दीदी, शहर की जनता के लिए क्या कुछ आप आगे के लिए क्या मैसेज है?
जनता के लिए यही मैसेज है कि अगर कभी भी अगर कोई सांप काटता है या बिच्छू इस तरीके से काटता है तो समय बर्बाद ना करें।
ऐसे केसेस आए तो।
जो भी आपका नज़दीकी चिकित्सालय है वहाँ जाकर के तुरंत doctor को दिखाएं, क्योंकि समय रहते यदि आपको रेफरल मिल जाता है, अगर आप सही जगह पहुँच जाते हैं, आपको उचित उपचार मिल जाता है, एंटी स्नेक वेनम या फिर बिच्छू के काटने के जो बच्चे होते हैं उसमें जो दवाइयाँ चलती हैं वो मिल जाती हैं, तो बच्चे की जान बचाई जा सकती है।
जी जी। क्या नाम है बाजी आपका पूरा?
मेरा नाम है शाहिदा बानो।
अच्छा बाजी, एक मामला महेरा का कोई अल्तमस नाम का कोई बच्चे का एक कीड़े वगैरह सांप ने काट लिया था, एक मामला था कि कौन था वो आपका?
हाँ सर, हमारे हमारे ही घर का बच्चा था, भतीजा था मेरा, उसको सांप ने काट लिया था।
अच्छा, कब काटा था, दिन में कि रात में?
रात में काटा था सोते टाइम 3:30 बजे।
हाँ ठीक है। फिर
फिर उस बच्चे को जैसे ही काटा वैसे ही हम हॉस्पिटल में लेके आए।
अपने जिला अस्पताल में।
हाँ, जिला अस्पताल में लेके आए तो मैडम ने बच्चे की देख रेख करी अच्छे से।
कौन सी madam?
Neeta Singh madam, doctor Neeta Singh.
doctor Neeta Singh.
हाँ,
अच्छा, फिर ज़्यादा तबीयत खराब हो गई थी,
बहुत ज़्यादा सीरियस हो गया था हमारा बच्चा, बिल्कुल वो तो उम्मीद ही छोड़ दिया था।
जानकारी लगी थी कि वेंटिलेटर पे भी दिया।
वेंटिलेटर पे भी आ गया था बच्चा।
कितने दिन रखा दिया वेंटिलेटर पे?
तीन दिन तीसरे दिन हटाया था मैम ने।
3-4 दिन।
हाँ, फिर उसके बाद मैडम ने अच्छे से देख रेख करी।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
ऐसे ही doctor रहे पूरी हॉस्पिटल में, मतलब ऐसे ही doctor अगर आ जाएं तो किसी के साथ में ऐसी घटना नहीं घटे।
अच्छा,
मैडम ने बहुत अच्छे से हमारे साथ मेहनत करी, नीता सिंह मैडम ने बहुत अच्छे से मेहनत करी हमारा।
कौन सी? अच्छा अच्छा, मतलब उनकी मेहनत की वजह से आपके बच्चे की जान, बच्चा बच गया।
बच्चा बच गया, बच्चे की जान बच गई।
आपने उम्मीद छोड़ दी थी।
हमने तो उम्मीद क्या, सारे परिवार ने उम्मीद ही छोड़ दी थी।
अच्छा, 3 दिन वेंटिलेटर पे दिया, 3 दिन के बाद उसको हटा दिया वेंटिलेटर।
हाँ, इस 3 दिन था, 3 दिन के बाद हटाया तो मैडम ने खुद ने हटाया, मैडम ने खुद ने उसको उनको थोड़ा सा चाय पानी मैडम ने खुद ने पिलाया अपने हाथ से उस बच्चे को।
हाँ हाँ। अच्छा, कितने दिन तक हॉस्पिटल में रिया वो?
5 दिन में छुट्टी करी है मैम ने।
5 दिन में करिए।
हाँ, नीता सिंह ने।
अच्छा, सारे आपके परिवार खुश होंगे।
पूरा परिवार हमारा मैडम का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता है, नीता मैडम का, doctor नीता का।
कौन का? अच्छा अच्छा। जी जी जी।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं मैडम के लिए और सारे स्टाफ के लिए। बहुत अच्छे से उन्होंने हमारी देख रेख करी।
अच्छा अच्छा अच्छा, मजेरा में जो पहला मामला था जी के और भी कई मामले हुए?
ऐसे नहीं, पहला मामला नहीं है, एक महिला आदिवासी को भी काट लिया था, वो तो ख़त्म ही हो गई वो।
अच्छा, मतलब क्या कारण है कीड़े निकलते हैं वहाँ पे, ऐसा क्या कारण है?
और वहाँ पे लाइट नहीं आती, 24 घंटे में 6 घंटे लाइट आती है बस।
अच्छा,
अब रातों में लाइट जाती है तो सांप बिच्छू रात में निकलते हैं तो वो काट लेते हैं। ऐसे हमारे साथ अभी 6 घंटे लाइट आती है, लाइट की ज़्यादा समस्या है वहाँ, बस ये परेशानी है वहाँ पे बहुत ज़्यादा ही।
24 घंटे में 6। जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
वो महिला आदिवासन तो ख़त्म ही हो गई।
अच्छा अच्छा, और भी मतलब कई घटनाएं हैं?
और भी अब रात में भी एक आज भी रात में लाइट चली गई थी तो कम से कम 4-5 हाथ का कीड़ा आज भी मारा है रात में, आज फिर निकल आया।
जी। अच्छा, आज फिर निकले आया था। अच्छा,
आज गांव में क्या 2-4 सांप तो रोज ही मारना पड़ रहे हैं।
मतलब लाइट अगर 24 घंटे आए तो घटनाएं कम हुए जिससे वो दिख जाए।
लाइट आए 24 घंटे, घटनाएं ना हो, दिख जाए। अब नाइट में लाइट नहीं थी, जब ही सांप निकला तो फिर सांप को मारा उसको।
तो आप अस्पताल में जानकारी लगी, आप मिठाई वगैरह ही बांट के आए?
हाँ, मैं मैम का, नीता मैम का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ, बहुत ही धन्यवाद करना चाहती हूँ। मेरे से क्या कहूँ मैं, मेरे मुँह से शब्द नहीं निकल रहे उनके लिए।
अच्छा।